सुप्रभार्थ मेरे प्यारे बच्चों, आज है सब्ता का पाँच्वा दिन, जो है शुक्रवार, और आज हमारी हिंदी की क्लास की बारी है, जिसमें हम सीखेंगे स्वर के अक्षर अ से अ को पढ़ना और पैचानना, फिर हम व्यंजन की पहली लाइन को छित्रों के साथ प सीखाऊंगी, फिर हम हमारी दो कविताओं का रिविजन करेंगे, जो है मीठी खीर और पानी बरसा, तो बच्चों, चलो हम आज की पढ़ाई शुरू करते हैं, बच्चों अब आप अपनी हिंदी की रीडिंग की बुक रेके आओ, जो है हिंदी पढ़ो और सीखो, जिसकी की हम स्वर और वियाजन को पढ़ना खी खेंगे, जो हमने हमारी बुक को ओपन कर लिया है, आप हम है पेज Nord 3 पे देखिया, यहे पेज receptcall 3, और इसकी हम स्वर और वियाजन को पर ना खी हम स्वर और सीखेंगे, देखो आप यह सबसे पहले क्या शुरू हो रहा है, स्वर, स्वर का पहला अक्षर है अ बोलो आप भी मेरे साथ अ, आ, ई, ई, उ, उ, री, ए, अ, आ, ओ, अ, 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 तो बच्चो ये अ से अ तक क्या है, स्वर है अब यहां से हम शुरू करते हैं व्यांजन को पढ़ना, ये है व्यांजन की पहली लाइन, व्यांजन का पहला अक्षर है क, क्या है ये क, बोलो आप मेरे साथ क, अब है ख, क के बाद आता है ख, फिर है ग, ग के बाद आता है ग, और ग के बादा है अड, बच्चो अब आप अपने बुक का पेज रंबा 16 खोलो ये देखो आप ओपन करो पेज रंबा 16 क्या आपको याद है चलो दोहराएं चलो हम जल्दी से ये दोहरा लेते हैं स्वर के अक्षर बच्चो स्वर में तेरा अक्षर होते हैं तेरा मतलब 13 काउंट करते हैं तो स्वर में कितने अक्षर होते हैं 13 तो हमने स्वर को दोहरा लिया अब बच्चो हम व्यंजन की तरफ चलते हैं और हम पेज रंबा 22 निकालते हैं देखो आप 22 22 और व्यंजन का पहला अक्षर है क क से कलम पैन को हम क्या बोलते हैं कलम हिंदी में होता है कलम और ये क्या है कमल सुन्दर सा फूल हमारा राष्ट्रिय फूल ये है कमल और ये है कच्छुआ जो पानी में भी रहता है और धरती पर भी रहता है क से कच्छुआ क से कबूतर गुटरगू करता है कबूतर क से कटोरी कटोरी में हम क्या खाते हैं दाल सबजी है ना और ये है कलश क से कलश जिसमें हम पानी भरके रखते हैं तो हमने क्या पढ़ा क क के बाद आता है बचो क क से खटिया ये देखो ये चार पाई है इसको कहत खटिया गाउं में लोग इसको ही यूज करते हैं और खटिया में क्या रहता है खटमल यह एक छोटा सा कीड़ा है जो की खटिया में रहता है और फिर यह खून चूसता है जैसे मच्छर होता है वैसे ही यह खटमल होता है यह बहुत शैतान है ख से खटखटाना, जब हम घर पे किसी के जाते हैं तो नौक करते हैं अगर बेल नहीं बसती है, तो ख से खटखटाना, ख से खरगोश, प्यारा सा जानवर ख से खरगोश, और ख से खरबुजा, खरबुजा क्या होता है, एक तरह का फल होता है, ख से खरबुजा, अब हम परेंगे ग मेरे साथ बोलबा गसे गज हाथी का दूसरा नाम गज भी होता है गसे गज इसकी लम्बी सी चहạnhँ है गसे गज और गज को क्या पसंद है गन्ना गसे गन्ना और गसे क्या होता है गसे गधा दुनिया का सबसे महनती जानवर गसे गधा और गसे गाई जिससे हमें मिलता है दूद गसे गाई और गसे गाजर जिससे बनता है गाजर का हलवा गसे गाजर तो देखा आपने गः है बहुत काम का और गसे गमला जिसमें हम फूल लगाते हैं गसे गम घ से घटा, घटा मतलब बादल, जिन से बारिश होती है, घ से घटा, घ से घडा, ये आंठी जो है, ये पानी भरने गई, तो उन्हें कौन मिला रास्ते में, घडियाल, जिसको देखकर आंठी घबरा गई, तो घ से घबराना, घ से घडियाल, घ से घबराना, घ से घडा, और घर से घर, पानी भर के कहां जाएंगी, घर में जाएंगी, और घर से घड़ी, घड़ी हमें समय बताती है, घर से घड़ी, घर के बाद आता है अड़ा, अड़ा है खाली, बच्चों बजाओ ताली, अड़ा से कुछ नहीं होता है, अड़ा होता है खाली, तो बच्चों ने बजाई ताली तो पढ़ा आपने ये कसे अड़ा को ऐसे ही रीट करना है और इसका विडियो बना के मुझे भेजना है बच्चों मैं आज आपको फिर से छोटी की लिखना सिखा रही हैं हम इसका बार बार अभ्यास करेंगे तो हमें ये बिल्कुल अच्छे से लिखना आ जाएगा तो आप ध्यान से पोट की तरब देखो ये है आज की डेट आज है 18 सेक्टेंबर और अब मैं आपको सिखाती हूँ छोटी की लिखना हूँ अब आप देखो आपको इस ब्लू लाइन पे अपनी पैंसल रखनी है और एक छोटी सी स्टाइन लाइन बनानी है फिर आपको एक सी बनाना है और अपना हाथ नहीं हटाना है बच्चों और फिर हमको उल्टा सी बनाना है और हमको उसको अंदर ले जाके उसकी एक छोटी सी पूच निकाल ली है और इस blue line को touch कर देना है इस तरह से बनाना है और इसके बाद हमको हमारा हाथ हटाना है इसके बाद वांपर से हम उपर जाएंगे और एक छट लगा देंगे इस तरह से छोटी E लिखना है आपको मैं फिर से लिखना सिखाते हूं आपको छोटी सी standing line बनाई C बनाया फिर उल्टा C बनाया और उसकी पूँच निकाव दी और फिर छट लगा दी इस तरह से बन गया छोटी E ये है छोटी E छोटी E से इपली फिर से देखते हैं standing line C बनाया, उल्टा C बनाया और ये लिखने के पीच में हमको हमारा हाथ नहीं हटाना है पूरा लिखने के बाद ही हाथ को हटाना है बच्चो अब आप देखो आपको कैसे नहीं लिखना है आप इसको ऐसे उपर ले जाके इसको ऐसे यू नहीं बनाऊगे या फिर आपने इसको ऐसे किया और इसको ऐसे टच नहीं करोगी ये गलत है ये ऐसे होना चाहिए देखो आप इसकी सारी लाइने दिखने चाहिए इस तरह से और फिर हमको छट लगानी है ये रोट फिर सरीपने हैं स्टैंडिंग लाइन सी उल्टा सी और इसकी प्मूझ निकावी ऐसे बनता है छोटा इ अब मैं आपको आपकी नोट बूक में लिखना से करती हूँ आचो आज हम फिर से छोटी इ लिखना सीखेंगे छोटी इसे क्या क्या होता है देखो आप छोटी से इमली, छोटी से इमर्ती, मीठी, मीठी, इमर्ती और खटी, खटी, इमली तो हमने देखो आप छोटी इ लिखना सीख लिया हमने दो बार लिखा है और आज हम इसको थर्ड टाइम कर रहे हैं तीसरी बार लिख रहे हैं तो हम इसको लिखने से पहले हमें सबसे पहले क्या करना है हमको date लिखनी है आज की date लिखेंगे हम सबसे पहले आज क्या है 18th September 2020 इस तरह से date लिखी उसके बाद हमको छोटी लिखना है छोटी लिखने के लिए पहले क्या करना है हमको एक छोटी सी line बनानी है standing line और उससे attached C बनाना है फिर ultra C बना के हमको उसकी पूछ निकाल देनी है और यह हमको इस block से बाहर नहीं निकालना है बच्चों इस तरह से हमको देखवा और आपको sharp pencil यूज़ करनी है अगर आप sharp pencil यूज़ करोगे तो आप छोटा ही आसानी से और साफ साफ बना सकोगे देखो छोटी line बनाई छोटी सी standing line बिल्कुल छोटी सी standing line फिर हमको अपना हाथ नहीं हटाना है हमको उससे attached ही बनाना है देखवा ऐसे छोटी सी standing line सी बनाया फिर उल्टा सी बनाया फिर हमने उसकी छोटी सी पूँच निकाल दी और उसको इस blue line के बाहर नहीं निकालना है ऐसे ध्यान से देखेंगे इस तरह से सी बनाया उल्टा सी और फिर उसकी पूँच निकाल दी इस तरह से बच्चों देखो हमने first line finish कर ली छोटी इसे छोटी इसे इमली छोटी से इमर्ती छोटी इसे इंद्रधनुश और छोटी इसे इंजन चुक चुक करता हुआ इंजन ऐसे और इसको बिल्कु सीधा रखना है हमें ठीक है सीधा ही लिखना है इस तरह से छोटी सी standing line C फिर उल्टा सी फिर उसकी पूछ निकल जाएगी और इसको इससे टच नहीं करना है यह देखो आप यह उपर वाला टच हो गया तो यह रॉंग हो गया इसके सारे जो curves है जो जहां पर बोड़ रहा है वो सब देखना चाहिए इस तरह से बच्चों देखो आप हमने यह second line भी finish कर ली वाव अब हम third line पे आ गए बच्चों अब हम है last line पे देखो आप standing line C, ultra Z और उसकी पूछ निकाल दी है यह से आपको लिखना है छोटा E इस तरह से लिखेंगे standing line C बनाया, ultra Z बनाया, फिर उसकी पूछ निकाल दी और हमने देखो आप, यह last block भी लिख लिया अब यहाँ पे गलती की थी, यह देखो आप यह से touch हो गया था तो हम इसको erase कर देंगे और इससे मैं फिर से लिखूंगी देखो, इस तरह से लिखेंगे आपको ऐसे ही one page छोटा ही लिखना है और उसकी picture माम को भीजनी है बच्चों हमने रिट्र की वक्तों करिया, अब आती है कविताओं की बारी तो चलो पहले हम मीठी खीर कविता को रिवाइस करते हैं माने मीठी खीर बनाई, हम सब ने है मिल कर खाई चडिया राई तुम भी खाओ, खाकर मीठा गा नागाओ बच्चों अब हमारी अगली कविता की बारी आती है जो है पानी बर्सा और यह है नई कविता, तो चलो हम इसको आक्शन के साथ बोलते हैं पानी बर्सा छाम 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 चाता दे करने के लिए हम पानों से सर्ण की आँखे उगए हम, छाता नीचे उपर हम उड़ गया छाता रह गया हम बच्चों आपको दोनों कविताएं जो है मीठी खीर और पानी बर्सा आक्शन के साथ याद करनी है उसका विजियो बराना है और मुझे भेजना है मैं आप से आपकी अगली क्लास अंडिरती हूँ तब तक के लिए बाई